ओम सिरी गनेशायन अमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो जन्वरी स्वंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सोंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज positive रहने वाला हैं दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते है इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साति सात आज आपके प्रतेक कारे सरल्टा पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आज आपको प्राप्त होगा नई यो अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा उसकी भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सभी काम सफ भी करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाव से भरा रहने के बावजूद भी काफी अच्छा रहन करने वारा है मुश्किल हालात से बचने के लिए आपको एक अच्छी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशकता है अन्यता आप फाइनेंशियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेगी जिससे शा कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्छताना ना पड़ें साथी साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर नालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क् उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ति असंभव है साथी साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदना आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर में कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप अवश चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को मदूर बनाएं रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वह भी आज समप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिस्ते में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिस्ते में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकर्षन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेश करना लाबदायक रहेगा कारे छित्र में आज माहौल काफी अच्छा रहेगा और वेपार वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्थ होने की संभाव न रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथ साथ आज आपको अपने वेवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा जिना दोस्तों वैवसैक दरश्टी से आज की स्थिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे विद्ध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं जा आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ब्रहम, भे, वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोज़ाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्धा के नुशार अपने शामर्थ के नुशार चावल दूद या फिर चांदी का दान करें जहां दोस्तो ऐसा करने से भगव भगवान भुलेनात के अशिरवाद से आपको जल्द ही सुब फरो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भुलेनात का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भुले ना तवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद